हेलो एवरीवन, this Nilesh, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast classes YouTube channel पे। हम दोस्तों इस वीडियो में हम जो पढ़ रहे थे class 10th का सामाजिक विज्ञान यानी social science का सेकंड चैप्टर भारत मे राष्ट्रवाद का उदय, ठीक है, उसका ये थर्ड लेक्चर है। इससे पहले हमने इस चैप्टर के दो लेक्चर कवर कर लिए, तो अगर आपने अभी तक उन लेक्चर्स को नहीं देखा है तो आप जाकर देख लीजिएगा, उनका लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। इसमें हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में भी देखेंगे और ये वीडियो काफ़ी छोटी होने वाली है क्योंकि इसमें अब बहुत कम कॉन्सेप्ट, अ, रह गया है आपका, बहुत कम चीज़ें रह गई है क्योंकि पीछे हम दो लेक्चर में बहुत सारी चीज़ें डील कर लिए हैं। तो चलिए हम लोग चलते हैं, हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन से। बाकी यहाँ मैंने और भी काफ़ी एक्स्ट्रा चीज़ें लिख रखी है, अगर आप याद करना चाहते हो तो याद कर सकते हो कि बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था, तो वो रॉबर्ट क्लाइव था, और लास्ट गवर्नर जनरल कौन था, तो वो वारेन हेस्टिंग था, ठीक है। और बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था, देखिए यह बंगाल का प्रथम सॉरी गवर्नर था रॉबर्ट क्लाइव और लास्ट था वारेन हेस्टिंग। और बंगाल का प्रथम जो गवर्नर जनरल था, गवर्नर और गवर्नर जनरल में अंतर था, ये इसको इसके बारे में हम ज़्यादा डिटेल में बात नहीं करेंगे, हाँ, क्योंकि ये थोड़ा अलग हिस्ट्री का एकदम अंदर का टॉपिक बन जाता है और ये आपके एग्जाम में आने वाला भी नहीं है। तो आप लोग ऐसे याद कर लीजिएगा कि ये भा-, आ, बंगाल का प्रथम गवर्नर लॉर्ड क्लाइव था, बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग था, और भारत का प्रथम गवर्नर जनरल विलियम बेंटिंक था, भारत का प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग, और स्वतंत्र भारत का प्रथम वायसराय जो था वो लॉर्ड माउंटबेटन, और स्वतंत्र भारत का प्रथम और अंतिम भारतीय वायसराय वो चक्रवर्ती राजगोपालचारी थे, ठीक है। अब इसमें बहुत सारे क्वेश्चन आपके बनते हैं कि ये वायसराय और ये गवर्नर जनरल और गवर्नर में क्या अंतर है। हालांकि ये सारी पोस्ट एक ही है, ठीक है, ये वायसराय और गवर्नर जनरल की पोस्ट एक ही है, लेकिन इनमें अंतर क्या है तो वो चलिए वो ह-, अलग टॉपिक हो जाता है। आप ये याद कीजिए या मत याद कीजिए, कुछ नहीं फर्क पड़ने वाला है, ठीक है। मेन यहाँ आ जाता है आप लोग के एग्जाम के ओरिएंटेड ये सारी चीज़ें हैं, तो चलिए इनको हम देखते हैं। गाइज उससे पहले मैं कहूँगा अगर आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी दबा लेना, जिससे इस प्रकार की सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो देखो सबसे पहले हम सविनय अवज्ञा आंदोलन के बारे में पढ़ते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने टॉपिक बनाकर लिखा कि गांधी जी ने 12 मार्च 1930 को साबरमती आश्रम से 240 किलोमीटर दूर स्थित दांडी नामक स्थान पर पहुंचकर 6 अप्रैल 1930 को नमक कानून तोड़कर सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन आ जाता है आपका कि मतलब गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ किया, ठीक है, और कहाँ से प्रारंभ किया, ये भी आ जाता है। तो देखिए आप सीधे सीधे लिख देंगे कि मतलब उन्होंने साबरमती आश्रम से 12 मार्च 1930 में प्रारंभ किया। ये आपको एग्जैक्टली डेट भी नहीं मालूम रहता है, तो केवल आपको 1930 मालूम रहना चाहिए कि गांधी जी ने 1930 में मतलब साबरमती मती आश्रम से सविनय अवज्ञा आंदोलन स्टार्ट किया था। क्लियर है, बस इतनी चीज़ें आप लोग याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं।
आगे हम लोग यहाँ पे देखिए, ये एक टॉपिक बनाकर मैंने चीज़ लिखी कि पाँच मार्च पाँच मार्च उन्नीस सौ तीस यहाँ पे आगे ज़ीरो है, को महात्मा गांधी और तत्कालीन वायसराय लॉर्ड इरविन के बीच एक राजनीतिक समझौते के तहत सविनय अवज्ञा आंदोलन समाप्त कर दिया गया। ओके, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे तीस नहीं है, नहीं नहीं, यहाँ पे देखो, यहाँ पे तीस ही है, लेकिन यहाँ पे देखो यह आंदोलन फिर आगे चलकर मतलब ये प्रारंभ हुआ। यहाँ उन्नीस सौ आप लोग तीस लिख लेना कि पाँच मार्च उन्नीस उन्नीस सौ तीस को महात्मा गांधी और तत्कालीन वायसराय लॉर्ड इरविन के बीच एक राजनीतिक समझौ समझौते के तहत सविनय अवज्ञा आंदोलन समाप्त कर दिया गया। इस समझौते को गांधी इरविन समझौता कहते हैं। तो ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि गांधी इरविन समझौता क्या है, तो आप लोग लिख लेना कि मतलब सविनय अवज्ञा आंदोलन मतलब लॉर्ड इरविन और महात्मा गांधी के बीच एक राजनीतिक सम मतलब राजनीतिक समझौता हुआ, जिसके तहत सविनय अवज्ञा आंदोलन को मतलब बंद कर दिया गया। इस मतलब इसी समझौते को हम क्या बोलते हैं, गांधी गांधी इरविन समझौता कहा जाता है। तो ये क्वेश्चन आ जाता है गांधी इरविन समझौता क्या था, तो इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा। लेकिन देखिए आगे चलकर क्या हुआ कि मतलब वो मतलब जो समझौता जो हुआ था उस पर मतलब ये लॉर्ड इरविन खरा नहीं उतरा, ठीक है, इसलिए गांधी जी ने फिर आगे चलकर 1932 में यह आंदोलन फिर से प्रारंभ कर दिया और 1934 तक यह आंदोलन चला। देखिए जब इन्होंने 1930 में समाप्त कर मतलब ये मतलब गांधी जी ने इसको मतलब बंद कर दिया इस आंदोलन को, तो बहुत सारे लोग इनसे नाराज़ हो गए, जिसके कारण मतलब 1932 में जब इन्होंने फिर से मतलब ये आंदोलन प्रारंभ किया तो उसमें मतलब लोगों ने चढ़ बढ़ कर हिस्सा नहीं लिया, इसीलिए ये ज़्यादा दिन दिनों तक नहीं चला और 1934 में मतलब ये आंदोलन फिर समाप्त हो गया। ठीक है, अब चलिए हम आगे कुछ चीज़ें देख लेते हैं। आगे क्या है यहाँ पे देखिए, भारत में संवैधानिक सुधारों पर चर्चा के लिए उन्नीस सौ तीस से उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी के बीच लंदन में तीन गोलमेज सम्मेलन आयोजित किए गए। मतलब ये गोलमेज सम्मेलन, देखिए गोलमेज सम्मेलन के बारे में सिर्फ इतना पूछता है कि प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था, द्वितीय कब हुआ था, तृतीय कब हुआ था, ऐसे। अब ये गोलमेज सम्मेलन क्या था, तो ये भारत में संवैधानिक सुधारों की चर्चा के लिए लंदन में ये आयोजित किया गया सम्मेलन था। ठीक है, तो अगर आपके एग्जाम में आ जाता है कि गोलमेज सम्मेलन क्या है या गोलमेज सम्मेलन से आप क्या समझते हैं, तो आप लिख देना ऐसे कि भारत में संवैधानिक सुधारों पर चर्चा करने के लिए 1930 से 1932 ईस्वी के बीच लंदन में आयोजित किया गया एक सम्मेलन है, मतलब गोलमेज सम्मेलन बस। उसके बाद देखिए ये मैंने लिख दिया कि प्रथम गोलमेज सम्मेलन, यहाँ देखिए ये द्वितीय है और ये तृतीय है। ये प्रथम, द्वितीय और तृतीय गोलमेज सम्मेलन कब हुए थे, तो आप देखिए आप लोग कब से और कब तक चले थे ये भी मैंने पूरा का पूरा लिख लिया है, तो आप बस याद रख लीजिए प्रथम गोलमेज सम्मेलन 1930 से 1931 तक चला था। ये आप एग्जैक्टली डेट मत याद रखिए क्योंकि ये आप भूल जाओगे, मैं जानता हूँ, और कहीं एग्जैक्टली डेट पूछता भी नहीं है। तो प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब स्टार्ट हुआ, 1930 में, और कब तक चला, तो 1931 तक। मतलब द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 1931 में प्रारंभ हुआ और देखिए 1931 में ही समाप्त हो गया, यानी सितंबर 7 सितंबर को मतलब चालू हुआ और 2 दिसंबर को समाप्त हो गया। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे 17 नवंबर 1932 से 24 दिसंबर 1932 तक ये क्या चला, तृतीय गोलमेज सम्मेलन चला। तो बस ये आप लोग ये प्रथम, इसमें प्रथम गोलमेज सम्मेलन इंपॉर्टेंट है क्योंकि हर बार पूछता है कि प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में, तो 1930 में प्रारंभ हुआ था, ठीक है। अगर बोल दे कि द्वितीय गोलमेज सम्मेलन कब स्टार्ट हुआ था तो 1931 में, और तृतीय गोलमेज सम्मेलन कब स्टार्ट हुआ तो 1932 में, और कब समाप्त हुआ तो इधर आप ये, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। अब चलो हम लोग आगे चलते हैं। ये लोगों ने आंदोलन को कैसे लिया आपके मतलब ये तो एक टॉपिक है आप लोग के एनसीईआरटी बुक में। चलिए उसमें आपको एक शब्द मिलेगा रेडिकल आंदोलन, कि रेडिकल आंदोलन या ये लपलपाती चिंगारी भी इसे कहते हैं कि ये रेडिकल आंदोलन क्या थे। तो आप अपनी एनसीईआरटी की लाइन में पढ़ोगे ना, मतलब एनसीईआरटी एक एक लाइन पढ़ोगे तो उसमें आपको एक लाइन मिलेगा कि बीसवीं सदी में बहुत सारे लोगों ने मतलब रेडिकल आंदोलन में भाग लिया। रेडिकल आंदोलन कहने का क्या मतलब कि ऐसा आंदोलन जिसमें बहुत सारे क्रांतिकारी और लोग चढ़ बढ़ कर हिस्सा लेते थे, उसी को रेडिकल आंदोलन कहा गया। तो कोई भी जोरों शोरों से क्रांतिकारियों द्वारा किया गया आंदोलन रेडिकल आंदोलन कहलाता है, ठीक है। तो रेडिकल आंदोलन क्या था या क्या है अगर बोल दे तो आप ऐसे लिखना कि बीसवीं सदी में बहुत सारे क्रांतिकारियों और लोगों के द्वारा चढ़ बढ़ कर या जोरों शोरों से आंदोलन किया गया जिसे रेडिकल आंदोलन कहा जाता था, ठीक है। तो वो सारे आंदोलन मतलब को हम मतलब जो बीसवीं सदी के अंतर्गत हुए उनको हम रेडिकल, या अभी भी जो आंदोलन होते हैं बड़े शोरों तोरों पे उनको बोल सकते हैं कि रेडिकल आंदोलन ये है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। गोदी कामगार, जहाज़ों से माल उतारने तथा चढ़ाने का काम करने वाले जो मजदूर हैं उनको गोदी कामगार कहा गया है। ये शब्द है आपके एनसीईआरटी के रूप में, यहाँ मैंने लिख दिया उस चीज़ को। सिविल नाफरमा, नाफरमानी आंदोलन क्या था कि सविनय अवज्ञा आंदोलन को सिविल नाफरमानी आंदोलन के नाम से जाना जाता है, ये याद रखिएगा। जो सविनय अवज्ञा आंदोलन है, ठीक है, उसको सिविल नाफरमानी, नाफरमानी आंदोलन के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। अब चलिए इस, इस पेज को मैं हटा लेता हूँ साइड में, ये हम लोग का समाप्त हो गया। इसमें मेन है आप लोग का सविनय अवज्ञा आंदोलन। आप सविनय अवज्ञा आंदोलन और ये गोलमेज सम्मेलन के बारे में डिटेल में याद सारी चीज़ें कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ आगे चलते हैं भाई, आगे देखिए, आगे कुछ उतने इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं है, ठीक है। एक ये आप याद रखिए कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने दलितों को दमित वर्ग एसोसिएशन में संगठित किया, ये कभी-कभी ऑब्जेक्टिव में आ जाता है, ठीक है। अब ये, ये देखो, ये आप एक बार पढ़ लिए ना तो आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आएगा तो आप आसानी से कर लोगे अगर आपको याद भी नहीं रहता है तो, ठीक है। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने दलितों को दमित वर्ग एसोसिएशन में संगठित किया। अब देखो ये सांप्रदायिकता क्या होती है, कम्युनलिज्म क्या होता है। देखिए ये तो आजकल जोरों शोरों से चल रहा है। जैसे सांप्रदायिकता, जैसे आप देखते हो जो राजनीतिक पार्टियां होती है ना, लोगों को धर्मों, धर्मों में मतलब उनके जाति उति में भड़काकर मतलब खुद अपना फ़ायदा उठाती है, तो यही होती है सांप्रदायिकता। आप ऐसे न्यूज़ चैनलों पे मतलब पढ़े होंगे कि ये सांप्रदायिकता फैला रहे हैं, ठीक है। तो सांप्रदायिकता फैलाने का वही मतलब हुआ कि लोगों को आपस में मतलब धर्म आदि के नाम पे, धर्म जाति आदि के नाम पे आपस में लड़ाना और उससे अपना फ़ायदा लेना। ये अक्सर राजनीतिक पार्टियाँ करती है, आजकल तो ये पूरा जोरों शोरों पे चल रहा है, आप देख ही रहे हो, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मैंने क्या लिखा है कि सांप्रदायिकता से तात्पर्य उस संकीर्ण मनोवृत्ति से है जो धर्म और संप्रदाय के नाम पर पूरे समाज अथवा राष्ट्र के व्यापक हितों के विरुद्ध केवल अपने व्यक्तिगत हितों को प्रोत्साहित करने तथा उन्हें संरक्षण देने की भावना को महत्व देती है। वही बात हुआ। आप सिंपल भाषा में मैं जो पहले बताया उसको भी लिख सकते हैं, ये आपका टेक्निकली भाषा है, ठीक है। अब चलिए आसान भाषा में यहाँ पे मैंने लिख भी दिया है आसान भाषा में कि किसी धर्म अथवा धर्म विशेष के संप्रदाय को ही महत्वपूर्ण मानना या अन्य धर्म अथवा संप्रदाय के प्रति तिरस्कार का भाव उत्पन्न होने को ही सांप्रदायिकता कहते हैं। वास्तव में सांप्रदायिकता एक विचारधारा है जो बताती है कि समाज धार्मिक समुदाय में विभाजित है, ठीक है। ऐसे भी आप लोग सिंपल भाषा में लिख सकते हो या ऐसा भी लिख सकते हो कि किसी विशेष लोगों द्वारा मतलब अन्य लोगों के धार मतलब धर्म जाति में आपस में लड़ाकर और अपना फ़ायदा उसमें निकालना ही सांप्रदायिकता कहलाता है। सिंपल भाषा में ऐसे भी आप लोग लिख सकते हो, ठीक है। चलिए, तो सांप्रदायिकता का मतलब समझ गए आप लोग। संप्रदाय क्या होता है, किसी ही मतलब एक ही धर्म के अलग अलग परंपरा या विचारधारा मानने वाले वर्गों को संप्रदाय कहते हैं। संप्रदाय हिंदू और बौद्ध धर्म में मौजूद है। जैसे देखिए हमारे हिंदू धर्म में क्या है, जैसे चलिए छोड़िए ज़्यादा अंदर नहीं जाता हूँ, बस यह संप्रदाय याद रखिए कि एक ही धर्म, क्योंकि ये आएगा भी आपके एग्जाम में नहीं, ये मैंने केवल समझाने के लिए आपको यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ सामूहिक अपनेपन का भाव में आप एक राष्ट्रगान के बारे में थोड़ा जान लीजिए। ये भी एक अक्सर आप लोग को board exam में नहीं आएगा, मैंने जो पीछे दो वीडियो में बताया है ना वो काफ़ी आपके एग्जाम में आएगा, ठीक है। उसमें तो क्वेश्चन ही क्वेश्चन बनेंगे, इसलिए मैंने देखिए यहाँ आगे तीसरे पेज पे एक ये फर्स्ट पेज ले लिया है, ठीक है। फर्स्ट वाला ये पेज है, इस पर मैं बताऊंगा कि क्या क्या आपके board exam में आएगा दोबारा। तो यहाँ देखिए ये राष्ट्रगान के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। देखिए राष्ट्रगान 1905 में रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा बंगाली में लिखा गया था। 1911 में पहली बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की कोलकाता, ठीक है, अधिवेशन में गाया गया था। ये ये इंपॉर्टेंट है कि राष्ट्रगान पहली बार कहाँ गाया गया गाया गया था, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की कोलकाता, कोलकाता यहाँ पे लिखा गया, कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। संविधान सभा ने जनगण मन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में कब अपनाया था, तो 24 जनवरी 1950 को अपनाया था। ये आप लोग इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इसको आप लोग याद रखिएगा। उसके बाद चलिए हम लोग राष्ट्रगीत के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। देखिए राष्ट्रगीत अठारह सौ छिहत्तर में बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा बंगाली में लिखा गया था। 27 दिसंबर अठारह सौ छियानवे को पहली बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की कोलकाता, यानी तब उसको कलकत्ता कहा जाता था, कोलकाता को अधिवेशन में गाया गया था। संविधान सभा ने वंदे मातरम को भारत के राष्ट्रगीत के रूप में, देखिए इसको भी 24 जनवरी 1950 को अपनाया था, तो ये आप लोग याद रखिएगा, 24 जनवरी 1950, 24 जनवरी 1950, ठीक है। उसके बाद स्वदेशी आंदोलन के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। ये आपके एग्जाम में इससे क्वेश्चन आ सकता है कि अंग्रेजों की गुलामी से भारत को आज़ाद कराने के लिए 1906 में महात्मा गांधी ने स्वदेशी आंदोलन की शुरुआत की। इसके तहत बापू ने देश की जनता से ब्रिटेन में बने सामान, कपड़े और मसालों का बहिष्कार करने का आह्वान किया। स्वदेशी आंदोलन आज़ादी तक चला और इसे काफ़ी बल मिला। यह महात्मा गांधी का सबसे सफल आंदोलन रहा। मतलब स्वदेशी अपनाओ, मतलब ये अंग्रेज़ों की सामानों का बहिष्कार करो, ठीक है। तो ये स्वदेशी आंदोलन हो गया। अब इसके बारे में आप लोग लिख लोगे, अगर आपके एग्जाम में आए तो कि स्वदेशी आंदोलन पर टिप्पणी लिखिए, तो स्वदेशी आंदोलन क्या था इसके बारे में आप लोग लिख लोगे, क्योंकि यहाँ आप नॉर्मल भाषा में आप समझ गए, अब अपनी भाषा में आप डिटेल में लिख देना, ठीक है। उसके अलावा देखिए यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो मैंने ये फर्स्ट पेज ले लिया, हमने पहले दिन इस चीज़ को पढ़ा था इसमें। तो इसमें देखिए ये रॉलेट एक्ट के बारे में आप लोग याद रखिएगा, रॉलेट एक्ट के बारे में आप लोग डिटेल में पढ़ लीजिएगा, जलियांवाला बाग हत्याकांड के बारे में डिटेल में पढ़ लीजिएगा, असहयोग आंदोलन के बारे में डिटेल में पढ़ लीजिएगा, और फिर चौरा चौरी की घटना। देखिए इसका स्टेप वाइज मैं थोड़ा आपको बता देता हूँ। देखिए ये रॉलेट एक्ट का एक कानून था जिसको मतलब अंग्रेजों ने भारत में लाया था, ठीक है, मार्च 1919 में, ठीक है। अब देखिए इसी के विरोध में, रॉलेट एक्ट के विरोध में और कुछ मतलब मुद्दों पे चर्चा करने के लिए जलियांवाला बाग मतलब नामक जगह पे जो अमृतसर पंजाब में है वहाँ पे लोग जुटे थे। उन्हीं पे क्या हुआ कि उन्हीं लोगों को हटाने के लिए अंग्रेज़ों ने इन पे काफ़ी गोलियाँ चला दी और उसमें काफ़ी सारे लोगों की मौत हो गई। तो उससे ही जलियांवाला बाग हत्याकांड का नाम दिया गया और यह तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ, ठीक है। अब देखिए जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में, ठीक है, और, और कुछ मुद्दों को लेकर गांधी जी ने असहयोग आंदोलन मतलब स्टार्ट किया, ठीक है, मतलब अंग्रेजों की सहायता न करना, एक अगस्त 1920 को किया था, ठीक है। और बाद में क्या हुआ कि देखिए जब चौरा चौरी कांड हुआ, ये फरवरी 1922 में, ठीक है, ये चौरा चौरी कांड हुआ। चौरा चौरी कांड ये मतलब क्या है कि इसमें देखिए ये हम लोग का गोरखपुर है ना, यूपी का गोरखपुर, वहीं पे एक चौरा चौरी नामक जगह है, वहाँ पे मतलब पुलिस चौकी को लोगों ने फूंक दिया, जिसमें लगभग 22 की 23 पुलिसकर्मी मतलब जलकर मर गए थे, ठीक है, अंग्रेज पुलिसकर्मी थे। तो वहाँ पे चौरा चौरी कांड हुआ, तो मतलब वहाँ पे पहले तो क्या था कि असहयोग आंदोलन से लेकर मतलब लोग रैलियाँ निकाल रहे थे, लेकिन ये पुलिस वाले झूठ मूठ का उन पर लाठी चार्ज कर दिए। उसी गुस्सा में लोग उस लोगों ने इस मतलब चौकी को फूंक दिया, तो उसे चौरा चौरी की मतलब घटना के नाम से जाना जाता है, और ये फरवरी 1922 में हुई थी। तो ये चीज़ है आप लोग ये मतलब इंपॉर्टेंट, ये रॉलेट एक्ट, जलियांवाला बाग हत्याकांड, असहयोग आंदोलन, चौरा चौरी की घटना, इनके बारे में आप लोग डिटेल में पढ़ लीजिएगा, ये आप लोग के एग्जाम में आएगा ही आएगा, ठीक है। तो ये फर्स्ट लेक्चर में हमको इस हम लोगों ने इस चीज़ को डिटेल में पढ़ा था, तो आप फर्स्ट लेक्चर देख लीजिएगा, ठीक है। बाकी हम लोग रहने देते हैं इस वीडियो में इतना ही, ठीक है। आ, आगे हम दोनों चैप्टर से आप लोग का जो फर्स्ट चैप्टर है social science का और जो सेकंड चैप्टर है, दोनों चैप्टर से हम लोग आ, कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट और क्वेश्चन मैं सीधे मतलब अपने हाथों से ऐसे क्वेश्चन लिखूंगा, उसका आंसर लिखूंगा। जो प्रीवियस ईयर में बहुत सारे क्वेश्चन आ चुके हैं वो सारे क्वेश्चन इन्हीं में से इन्हीं में से बनेंगे, देखिएगा, ठीक है। और कुछ थोड़ा अलग भी होंगे तो मैं उनको बताता रहूँगा। और अब हम लोग हो सकता है कि भूगोल का फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट करें, क्योंकि हिस्ट्री में हम लोग का ये दो चैप्टर समाप्त हो गया एक तरह से हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं रहने देता हूँ इस वीडियो में इतना ही। I hope आप लोग ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने सारे दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो बस थैंक यू।